अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मज़े में होंगे। तो दोस्तों मैं आज बनाऊंगी शुभ रात के स्पेशल खाना, तो ज़रूर पूरा वीडियो देखिएगा। हमारे देहाती में दोस्तों या हमारे घर में शुभ रात के स्पेशल खाना किस तरह बनता है, चलिए वही मैं आज रेसिपी शेयर करूंगी, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये देखिए, सबसे पहले हम दाल रखेंगे पकने के लिए। तो यहाँ पे मैं हरे मूंग दाल ले ली हूँ, थोड़ा सा भीगा हुआ चना दाल है। आप चना दाल के जगह पे मटर का भी दाल ले सकते हैं, पर हम दाल बनाते हैं तो हरे मूंग ज़रूर डाल देते हैं। लहसुन, प्याज, टमाटर, हरे मिर्च, इन सभी को बारीक कट कर लिए हैं। दो कटोरी पानी डाल के थोड़ा सा तेल डाल देते हैं। कुकर का ढक्कन लगा देते हैं। सीटी लगा के इसे हम साइड में रख देते हैं दाल को अच्छे से पकने के लिए। अब हम कढ़ाई रख दिए हूँ, गर्म हो गया है। इधर हम chicken की तैयारी करेंगे। तो थोड़ा सा मैं तेल ज़्यादा डाली हूँ, दो तेज़ पत्ता तोड़ के डाल दिए हूँ, एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, चार हरे मिर्च, हरे मिर्च को बीच में से चीरा लगा ली हूँ। ये आधा किलो chicken है, तो धुला हुआ chicken है, तो chicken को भी हम साथ में डाल देते हैं। सभी chicken को मैं डाल दी हूँ। अब इसे हम chicken को अच्छे से लाल फ्राई करेंगे। इसे अच्छे से भूनना है। तो देखिए chicken दोस्तों अच्छे से भुन गया है। ये देखिए, अब इसे ज़्यादा हम नहीं भूनेंगे, इसको हम साइड में रख देते हैं। दाल भी अच्छे से गल गया है। दाल में मैं पानी बढ़ा दी थी, नमक भी डाल दी थी साथ में, और दाल को अच्छे से उबाल लिया। तो दाल में हम लगाएंगे अब तड़का। तड़का लगाने के लिए चम्मच रख दी हूँ, गर्म हो गया है। आधा चम्मच हम तेल डाल देते हैं। चार सूखे लाल मिर्च तोड़ के डाल देते हैं। आधा चम्मच से आधा भी कम जीरा डाल देते हैं। तीन चुटकी इसमें हम डालेंगे, तीन से चार चुटकी हींग। अब दाल में हम लगा देते हैं तड़का। शुभ रात के दिन अक्सर करके दोस्तों हमारे घर में सादी दाल ज़रूर बनता है। तो ये देखिए दाल में लग गया है तड़का। इसे ढक्कन को तुरंत नहीं हटाना, थोड़ा टाइम इसे ढक के रख देना है। और ये देखिए ये थोड़ा सा भी पतला है, जैसे ठंडा होएगा तो ये गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा सा इसे पतला ही रखी हूँ। ये देखिए तो दाल भी हो गया है, तो इसे हम उतार के रख देते हैं साइड में। अब हम chicken बनाने के लिए मसाला दिखा देते हैं। मसाले में मैं क्या-क्या ली हूँ आपको बता देती हूँ। दो प्याज है, चार चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर तीखे के हिसाब से, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच chicken मसाला, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है। इन सभी को पानी डाल के अच्छे से बारीक पीस लेना है। भगोने में मैं थोड़ा सा तेल डाल दी हूँ, दो बड़े चम्मच। एक छोटा प्याज है, ये बारीक कटा हुआ प्याज है, तो प्याज को भी तेल में डाल देते हैं। प्याज को अच्छे से इस तरह लाल कर लेना है। देखिए प्याज अच्छे से हो गया है लाल। अब हम इसमें डाल देते हैं पिसे हुए मसाला। मसाले को बारीक पीसना है। मिक्सी जार में थोड़ा सा मसाला लगा था, पानी डाल के वो भी हम धुल के डाल देते हैं। स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे।
मसाले को साइड में रख देते हैं भुनने के लिए। चावल के लिए यहाँ पर हम तैयारी कर लेते हैं। भगोने में दो चम्मच घी डाल दी हूँ, काली मिर्च, इलायची, लौंग डाल देते हैं, एक तेज़ पत्ता तड़के के लिए। इस तरह हम हिला देते हैं ताकि खड़े मसाले हल्का पक जाए। अब इसमें हम इसी कटोरी से ढाई कटोरी पानी डाल देते हैं। दो कटोरी मैं चावल ली हूँ तो ढाई कटोरी इसमें मैं पानी डाल दी हूँ। हल्का सा इसमें नमक डाल देते हैं, पानी को उबाल आने देते हैं। ये देखिए पानी में अच्छे से आ गया है उबाल। अब इसमें हम भिगे हुए चावल डाल देते हैं। ये बासमती चावल है तो इसे मैं भिगा दी थी तो इसलिए इसमें बहुत कम पानी लगेगा। अब इसे हम अच्छे से चला देते हैं, इसे बार बार चलाना भी नहीं है। अब इसे हम एक से दो बार ही चलाएँगे, उसके बाद में चावल को पका के दम कर लेते हैं। तो इसे मैं ढक देती हूँ, रख देती हूँ साइड में दूसरे गैस पर। और ये देखिए मसाला हल्का भुनना स्टार्ट हो गया है, तेल छोड़ने लगा है। तो इस टाइम पे हम फ्राई किया हुआ chicken डाल देते हैं। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। क्या इस तरह आप भी शुभ रात के दिन बनाकर खाते हैं मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। chicken और मसाले को ढक के अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए chicken और मसाला अच्छे से भुन गया है। ये देखिए तेल छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी बढ़ाएंगे। ग्रेवी दोस्तों अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इसी कटोरी से ढाई कटोरी पानी डाली हूँ। अच्छे से इसे हम चला देते हैं। इसे हम ढक के दो मिनट तक के फुल आंच पे पकने देते हैं। शाम भी हो गया है दोस्तों, फातिहा भी कराना, इसलिए मैं थोड़ा सा जल्दी कर रही हूँ। और यहाँ पे मैं चावल में थोड़ा सा कलर डालूँगी। कलर डालने से बच्चे बहुत अच्छे से खा लेते हैं और अच्छा भी लगता है। तो चावल में मैं कलर डाल दी हूँ। और ये देखिए इधर chicken भी अच्छे से उबल गया है, तो इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हम बनाएंगे रोटी। रोटी दोस्तों मैं बेल के पहले से ही रख ली थी, तो ये रोटी हम गरम तावा पे डाल देते हैं। शुभ रात में दोस्तों अक्सर करके रोटी dhoti roti बोलते हैं। इसका मैं वीडियो अलग बना के डाल दी हूँ, नहीं देखे हैं तो ज़रूर जाके देखिएगा। ये rumali roti भी बोलते हैं, बिना तेल के इसे मैं बनाई हूँ। इसका मैं अलग से वीडियो बनाकर डाली हूँ, ज़रूर देखिएगा। ये देखिए रोटी को दोनों तरफ अच्छे से पका लेना है। अब इस तरह हम दो रोटी कर लेंगे। ये रोटी दोस्तों खास करके शुभ रात के दिन में हमारे घर में ज़्यादा बनता है, तो इसी तरह मैं रोटी को बना लेती हूँ। ये बिना तेल के बनता है और ये दोस्तों बहुत टेस्टी बनता है। ये देखिए कितना आसानी से निकल जाता है। तो रोटी भी हो गया है, खाने को हम निकाल लेते हैं फातिहा कराने के लिए। तो ये देखिए खाने में मैं क्या-क्या बनाई हूँ आपको मैं बता देती हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं कलर वाला ये चावल है, ये देखिए, रोटी है, दो हत्ती रोटी, सादी दाल है, इसे सादी दाल भी बोलते हैं, chicken है, तीन तरह के हलवा है, chawal ka halva, suji ka halva और चने दाल का हलवा है। ये दोस्तों हलवा चना दाल का इतना ये टेस्टी बनता है ना कि खोया का मिठाई खाना भूल जाएंगे, इतना ये टेस्टी बनता है। इसका भी मैं वीडियो डाल दी हूँ, ज़रूर देखिएगा, अभी तक नहीं देखे तो ज़रूर चेक करिएगा। और ये देखिए कितना ये सॉफ्ट और नरम बनता है दोस्तों, और बहुत टेस्टी बनता है। तो दोस्तों इस तरह आप भी बनाकर खाएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। बाय दोस्तों।